हेलो दोस्तो स्वागत है को नया वीडियो अन्बक्सिंग एलर्ट का दोस्तो अगर आपका बजट भी है 15,000 और आपको लेना एक बजट 5G स्मार्टफोन तो इस सही जगह पर आ है आज हम बताने वाले हैं आप लोगों को दो स्मार्टफोन जो दोस्तो अभी इंडिया में ए कमपनी तो आपको 5G स्मार्टफोन देगा पर उसमें कमपनी बाकि कुछ कुछ स्पेकिकेशन को कर देगा क्या करेंगा उसके बड़न करेंगा पर दोस्तों में यहां पर 5G budget में स्मार्टफोन तो सब से ौसरोक्राय स्मार्ट फोन में realme 8 5 अध्य दोत्तों यह काफी भेहतरीन है क्योंकि येल्मी का 15 ला आपको ये पहला 5G स्मार्टफून देखने मिलेगा दोस्तों स्पेसिफिकसं की बात करें तो 5G को देखते हुए स्पेसिफिकसं काफी ठिक ठक सी दी वही है दोस्तों डिस्प्ले डिजाइनिंग की बात करें तो 6.5 इंचेस का देखने मिलेगा त्रिपल ड्रेट्ट केमरा लडी फ्लेश के साथ पॉली का इपट का बेक दिया हुए है रियल्मी का ब्रांडिंग और साइट मांटेट फिंगर पिंगर पिंट आपको देखने मिलेगा डिस्प्ले डिजाइनिंग दोस्तों अगर प्राइजिंग और 5G क जो कि दोस्ते बैटरी एफिसेंट पॉसेजर है बॉर्डेट और हाइग ग्राफिक्स गेम अब काफी स्मूथ इसमें खेल सकते मतलब बॉल सकते हैं पॉसेजर काफी लाजवाब दिया हुए है बैटरी की बात करें तो 5000 अमेच की आपको बैटरी देखने मिलने वाली है सा 5G को देखते हुए यह बजट में 15,000 में आपको 4GB करें 128GB का स्ट्रेज देखनी मिलने वाला है 5G स्मार्टफोन पर दोस्तों इस स्पेसिफिक कर से थोड़ा सा कड़ान हुआ है तो दोस्तों मैं आपको यह बात बताऊंगा अगर आपको 5G स्मार्टफोन ही लेना है तो इ अच्छा स्मार्टफोन चाहिए तब दोस्तों आप एक वीडियो देख सकते हैं यहां पर मैं लगा दे रहा हूं जहां पर मैंने कुछ कॉंपेर किया है रियल्मी 8 4G को और रियल्मी 8 5G को पर यह वीडियो जरू देखिएगा नेक्स्ट स्मार्टफोन है दोस्तों ओपो क स्टोरेज दोस्तों यही काफी बड़ी बात है क्योंकि 15,000 में आपको एक 5G स्मार्टफोन मिल रहा है साथ में 6GB के रेम 118GB का स्टोरेज पर दोस्तों यहां पर कुछ कुछ चीजों को कर्दाउन किया है उसके बारे में हम बात करते हैं अगर डिस्प्ले डिजानिंग के इनचेस का डिसप्ले मिलेगा आपको एपेश पेनल के साथ जहां पर आपको 60Hz का डिफेसेट देखने मिलेगा अगर डिजानिंग के बात करते हैं तो आपको त्रीपल रेकोसिंग के मिलेगा अज़ी फेस के साथ पोली कावएड का बैक होगा अपो का ब्रांडिंग और आ 700 का आपको 5G processor देखने मिलेगा जैसे कि realme 8 में आपको देखने मिला था अगर इसकी बैटरी की बात करे तो 5000 mh की आपको बैटरी देखने मिलने वाली है पर दोस्तों यहां पर आपको कोई भी fast charger देखने नहीं मिलेगा यहां पर 10 watt का standard charger दिया गया है अगर camera की बात करे तो र दोना smartphone best है पर OPPO को मैं अगर बात करूँ तो इसका RAM काफे ज्यादा दिया हुआ है 15,000 में आपको देखने मिलेगा 6GB का RAM और 108GB का storage और साथ में 5G smartphone तो budget में यह smartphone भी काफे बहतर है और realme 8 15,000 में 4GB का RAM और 108GB का storage यह smartphone भी best है पर दोस्तों एक बात मैं आप लोगों को फिर स पर दोस्तों अगर आपको जानना है कि 15,000 में यह उसी के range में कौन सा smartphone अच्छा होगा तो दोस्तों end में डिस्क्रिप्शन में आपको link मिल जाएगा कुछ वीडियो का जाकर उसे देखे तो आप वहां पर clear हो जाएंगे कि आपको 4G लेना चाहिए या 5G लेना चाहिए पर अगर सवाल है आपका यह कुछ भी सुझा पर कॉमेंट कर सकते हैं अगर परसनी मुझसे बात करना है तो इंस्टागाम का link दिया वाए डिस्क्रिप्शन में वहां पर जाकर मुझे परसनी मेसेच कर सकते हैं और दोस्तों आप लोगों से मुझे एक feedback भी चाहिए अगर कर दोस्तों आप